राजस्थान रॉल्स और सन्राइजर्स हैदरबाद का मुकाबला सिर्फ दो टीमों का मैंच ना होकर दो धाकड विरोधियों का बिराप ये दो खिलाडियों के बीच का जिनके बीच की राइविल्री आईपिल से बाहर अंतर राश्ट्रे क्रिकेट में भी मशूर थी ये मुकाबला था उस्ट्रेलिया ई ओपनर डेविड वार्नर और इंग्लेंड के 23 गेंदबास जोफरा आर्चर के बीच का इंटरनाश्टनल क्रिकेट में दिखने वाली इनके बीच की राइविल्री आईपिल 2020 में भी खूब नजर आई और हमेशा की ही तरह बाजी एक बार फिर से राजस्थान रॉयल्स की ओर से खेल रहे गेंदबास जोफरा आर्चर के पाले में गई राजिस्थान की ओर से खेल रहे जोफरा आर्चर ने इस मुकाबले में सिर्फ एक विकेट हासल किया जिसमें सन्राइजर्स हैदरबाद के कप्तान डेविड वार्नर का विकेट रहा इसी विकेट के साथ आर्चर दुनिया के चोथे ऐसे गेंदबास बन गए जिन्होंने वार्नर को क्रिकेट की हर फॉर्मेट यानि टेस्ट वन डे और टी ट्वन्टी इंटरनाशनल और अब आईपेल में भी आउट किया है आर्चर से पहले डेल स्टेन, मौर्ने मोकर और जेपी डुमिनी ने हर जगा वार्नर के विकेट लिये हैं वार्नर को टेस्ट वन डे टी ट्वन्टी इंटरनाशनल और आईपेल में आउट करने वाले आर्चर पहले ग्यार अफ्रीकी खिलाडी भी हैं आपको बता दें, जोफरा आर्चर ने डेविड वार्नर को टेस्ट मैच में तीन बार, वन डे में दो बार और टी ट्वन्टी अंतरराश्ट्रे मैच में दो बार आउट किया हैं वहीं आईपेल टी ट्वन्टी में ये पहली बार हैं हाला कि डेविड वार्णर का सभी फॉर्मेट में विकट लेने में आर्चर ने बाकी तीन गिंदबाजों के मुकाबले सबसे कम वक्त लिया हैं। उन्होंने ये कमाल सिर्फ चोधों महीनों में कर दिखाया है। एक गिंदबाज के तौर पर आपको जोफरा आर्चर कैसे बताएं। साथ ही देश दुनिया और IPL की हर अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें। TV9 भारत वर्ष।